Manika WCIS. Please like, share and subscribe. चलता रहूँगा पथ पर, चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। आज हम पढ़ेंगे drainage system and drainage pattern. तो सबसे पहले Drainage System को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए ड्रेनेज किसे कहते हैं। ड्रेनेज क्या है? The flow of water through channels is known as drainage. ठीक है, अब ये ड्रेनेज समझ में आ गया, the flow of water through channel is known as drainage. और इसके बाद the network of such channels is called a drainage system. यानी कि किसी नदी में मिलने वाली सभी नदियों और उस नदी बेसिन के अन्य जो लक्षण मिला लिए जाए तो उस नदी को का अपवाह तंत्र जो है, यानी कि उसका फ्लो है, तो उसे क्या कहेंगे, मतलब उसको हम Drainage System पूरे को कहेंगे। यानी किसी नदी के और उसकी सहायक नदियों का से मिलकर जो उसका बेसिन है उस सबको मिला के, यानी कि पूरे नेटवर्क को मिला के क्या कहेंगे, अब Drainage System कहेंगे। तो इंडिया में अगर Drainage System की बात करेंगे तो सिंधु नदी का सिंधु अपवाह तंत्र, गंगा अपवाह तंत्र, ब्रह्मपुत्र अपवाह तंत्र, नर्मदा अपवाह तंत्र, ये सब ये हैं जो बड़ी बड़ी रिवर्स हैं वो एक अपना क्या बना रही हैं, Drainage System बना रही हैं। तो अब नदियों के अपवाह तंत्र यानी कि Drainage System के को दो वर्गों में विभाजित किया गया है। अभी दो वर्ग कौन कौन से हैं, एक है क्रमवर्ती यानी consequent सिस्टम, एक है इनकॉन्सिक्वेंट Drainage System. अब यहाँ पर ये मत देखिएगा यहाँ नदियाँ लिखा है फिर अंदर सिस्टम क्यों लिखा है, तो जो नदियों के आधार पर ही तो बनता है पूरा, यानी कि जो ड्रेनेज है किसी रिवर का और उसी का जो पूरा नेटवर्क है तो वही तो Drainage System है। तो इसलिए जो क्रमवर्ती नदी है उसी के आधार पर क्या हो गया, consequent सिस्टम बनेगा, और अक्रमवर्ती के इनकॉन्सिक्वेंट Drainage System. अब ये क्या है, क्रमवर्ती अनुक्रमवर्ती यानी कि कॉन्सिक्वेंट और इनकॉन्सिक्वेंट क्या है, किसी क्षेत्र विशेष के ढाल के अनुरूप प्रवाहित होती हैं जब नदियां, और तथा अपनी जो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है यानी कि भौमिकीय संरचना के अनुरूप प्रवाहित होती हैं। अब ये क्या चीज हुई, अब मान लिया किसी क्षेत्र में ढाल अगर ईस्ट की तरफ है तो नदी उस ढाल के अनुसार ईस्ट में बहने लगेगी, वेस्ट की तरफ है वेस्ट की तरफ बहने लगेगी, तो जो भी वहाँ का जो क्षेत्र विशेष का जो ढाल है, तो उसमें अगर वो नदी बह रही है तो उस ढाल के अनुरूप बहने लगेगी और वहाँ का जो भी जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है उसी के अनुरूप प्रवाहित होने लगती है। तो ये तो होती हैं, इस तरीके की होती हैं क्रमवर्ती नदियाँ। और जो ये नदियाँ जो पूरा अपना अपवाह तंत्र बनाती हैं, मतलब जो अपना एक मतलब Drainage System बनाती हैं, उसे consequent सिस्टम कहते हैं। अब यही बात आ जाती है inconsequent drainage system क्या है, तो इसमें क्या है, इसका अपोजिट यानी कि प्रादेशिक जो ढाल है उसका अनुसरण नहीं करती, मतलब उस ढाल के अनुसार फ्लो नहीं करती वो, और ना ही जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर है उसके अनुरूप प्रभावित होती है, बल्कि उसके प्रतिकूल यानी कि उसके अगेंस्ट में प्रभावित होती है। अब ये ऐसा कैसे पॉसिबल हो सकता है कि किसी ढाल के अगेंस्ट में या ढाल के अनुसार ना बहे, नदी फ्लो करे और उसके कि जो वहाँ का जो भौमिकीय संरचना उसके प्रतिकूल बहे, कैसे हो सकता है? ऐसा हो सकता है। ऐसा इसलिए होता है, जैसे अगर हम गंगा, ब्रह्मपुत्र और इंडस यानी कि सिंधु नदी को देखें तो पहले क्या था, जो हम बहुत मतलब इनसे पहले लेक्चर्स में समझ चुके हैं, तो क्या था, अब जैसे मान लिया आज की डेट में हमें यहाँ पर जैसे ये दिख रहा है आपको, इस तरीके से नदी दिखती है, वो दो नदी दो ये दिख रहे हैं मतलब पर्वत, उनके बीच से निकलती हुई दिख रही है। तो ऐसा कैसे दिखता है? तो ये ऐसा था सबसे पहले जब टेथिस सी था, तो उसके बाद उससे जब ये हिमालय पर्वत बन रहा था, तो ये जब वहाँ का वो अपलिफ्ट कर रहा था, तो नदी जो थी अपने रास्ते में जो भी बाधाएं आ रही थी, यानी कि जो पर्वत निर्माण हो रहा था उसको काटते हुए वो अपने रास्ते में ही चल रही थी, यानी कि वो अपना जो पूर्ववर्ती उसका फ्लो था, मतलब उसका बहने का रास्ता था, वो उसी में बहती रही। तो इसी वजह से इधर पर्वत का वो हो गया अपलिफ्टमेंट, इधर भी हो गया, नदी अपने रास्ते से चलती रही। तो इसलिए उसने क्या करा, जो ढाल था या फिर भौमिकीय संरचना थी उसके अगेंस्ट में बही, मतलब अपने पूर्ववर्ती मार्ग पर चलती रही। तो ये चीज क्या हो गई, यानी कि उसे कोई भी जियोलॉजिकल स्ट्रक्चर का कोई प्रभाव नहीं पड़ा उस पर। तो ये चीज क्या हुई, ये इस तरीके की जो नदियां हैं वो आपको कहाँ मिलेंगी, हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियां जो हैं, मेन जो नदियां हैं वो सब आपको गंगा, सतलज, इंडस, ब्रह्मपुत्र, ये सब जो है क्या है, ये पूर्व क्या है, अक्रमवर्ती यानी कि इनकॉन्सिक्वेंट रिवर्स हैं। और ये जो बना रही हैं सिस्टम, तो वो क्या है, Drainage System बना रही हैं, तो वो क्या है, अक्रमवर्ती यानी कि इनकॉन्सिक्वेंट drainage System. अब एक तो आपको ये दिख गई इस तरीके से पूर्ववर्ती नदी, और दूसरी दिख रही है अध्यारोपित यानी कि सुपर इम्पोज्ड, और ये क्या होती है, एंटीसीडेंट बोलते हैं इसको। तो पूर्ववर्ती नदी हमने देखी ले अपने प्रवाह मार्ग के स्थानीय उत्थान यानी कि जो अपलिफ्टमेंट हो रहा है को काटकर अपने पूर्ववर्ती मार्ग का अनुसरण करती है, जैसे सिंधु, ये सब हो गया। अब अध्यारोपित की बात करते हैं। नदियां ऊपरी संरचना में निर्मित घाटी का आरोपण निचली संरचना में भी करती हैं, चाहे वह किसी भी प्रकार की संरचना क्यों ना हो। अब ये समझ में नहीं आया होगा रीजन क्या है। अध्यारोपित का मतलब ये भी क्या है, जो उनका मार्ग था, मान लिया ये नदी यहाँ से बहती थी पहले, अब क्या हुआ यहाँ पर किसी तरीके से फॉल्ट जनरेट हुआ, उस फॉल्ट में मतलब उसी फॉल्ट के जरिए मतलब जो लावा वगैरह आया और उसने अपने इसमें लावा भर गया, तो नदी ऊपर से उसके बह तो रही है, लेकिन उसने क्या करा, अब उस संरचना को नीचे से काटना शुरू करा और अपने मार्ग को बनाए रखा, नीचे की तरफ काटना शुरू करा और अपना पुराना मार्ग उसने ले लिया, यानी कि सुपर इम्पोज्ड, दोबारा उस जगह को पे इम्पोज्ड हो गई, तो सुपर इम्पोज्ड हो गई, तो इसी को कहते हैं अध्यारोपित। तो यही चीज लिखी है, नदियां ऊपरी संरचना में निर्मित घाटी का आरोपण निचली संरचना में भी करता है, ऊपर का जो आरोपण है नीचे भी करता है, चाहे वह किसी प्रकार की संरचना हो। तो वो मैंने एक एग्जाम्पल दे दिया कि वो संरचना मतलब लावा वगैरह से बनी ऊपरी, मतलब उसको काट के फिर वो नीचे वाली जो थी उसी लेवल पर आ गई, तो ये हो गई, वो किसी भी तरीके की संरचना हो सकती है। तो ये दामोदर, चंबल, स्वर्णरेखा, बनास जो नदियां हैं ये सब क्या है, सुपर इम्पोज्ड हैं। तो ये थोड़ा सा समझना मुश्किल होता है, लेकिन ये मैंने अपने हिसाब से आपको समझा दिया है। अब देखते हैं यहाँ पर क्या है, ये वाली जो थी अपने जो ढाल के अनुसार बहने वाली हैं वो किस तरीके से होती है। यहाँ पर आपको एक बहुत इस तरीके से ये दिख रहा होगा पैटर्न बना हुआ, तो ये क्या है इसमें देखते हैं हम। तो ये क्या है, एक सबसे पहले आपको दिख रही होगी ये रिवर आती हुई ढाल के अनुसार, मान ले ढाल से इस तरीके से इधर की तरफ बह रही है, तो ये जो ढाल के अनुसार बह रही है, प्रारंभिक ढाल के अनुसार यानी कि क्षेत्रीय धरातल के प्रारंभिक ढाल के अनुरूप बह रही है, तो ये नदी तो कहलाई अनुवर्ती यानी कि कॉन्सिक्वेंट।
अब उसमें इधर से एक 90 डिग्री पे मिल रही है, एक इधर 90 डिग्री पे मिल रही है, यानी कि ये मेन वाली के 90 डिग्री इधर 90 डिग्री इधर, तो ये जो 90 डिग्री पर मिल रही है ये सबसीक्वेंट है, सबसीक्वेंट, इन्हें बोलते हैं परवर्ती। अब ये इसमें भी क्या हो रहा है, सबसीक्वेंट में भी एक तो ये इसके पैरेलल इधर से दिख रही है और एक इसके अपोजिट यहाँ पर दिख रही है। तो जो मेन वाली के पैरेलल इस सबसीक्वेंट में आकर मिल रही है, यानी कि इस सबसीक्वेंट में इस वाली के पैरेलल ये जो मिली, तो इसको क्या कहेंगे, नवानुवर्ती यानी कि रिसिक्वेंट, रिसिक्वेंट। और यहीं इसके जो सबसीक्वेंट में जो इसके इस वाले के अपोजिट में आके ये मिली, तो ये क्या कहलाई, ऑब्सिक्वेंट, प्रत्यानुवर्ती। तो अब ये चार तरीके की हो गई। सबसे पहले जो धरातल के प्रारंभिक ढाल के अनुसार बह रही है वो अनुवर्ती यानी कि कॉन्सिक्वेंट, 90 डिग्री पर आकर मिल रही है वो सबसीक्वेंट, जो अनुवर्ती के पैरेलल सबसीक्वेंट में आके मिल रही है वो रिसिक्वेंट, और ये अनुवर्ती के पैरेलल है लेकिन इसके अपोजिट सबसीक्वेंट में आके मिल रही है तो ऑब्सिक्वेंट। तो ये चार तरीके की हो गई। तो ये कौन सी हुई, चारों consequent system बना रही हैं। तो वही चीज यहाँ पर है, अगर हम देखें तो अपने प्रवाह मार्ग के स्थानीय उत्थान को काटकर अपने पूर्ववर्ती मार्ग का अनुसरण करने वाली पूर्ववर्ती या एंटीसीडेंट, और कॉन्सिक्वेंट मतलब ये इनकॉन्सिक्वेंट का एग्जाम्पल था ऊपर वाला, ये वो कॉन्सिक्वेंट की बात करेंगे अनुवर्ती, तो धरातल के प्रारंभिक ढाल के अनुरूप बहने वाली। तो जो अभी हमने चार देखे ही थे, ये अनुवर्ती, नवानुवर्ती, प्रत्यानुवर्ती और परवर्ती, तो ये सब हो गए। अब एक चीज आ रही है आपको, जो मैंने बताया था अभी थोड़ा सा समझाया था, ये वाले ही दोनों बताए थे, पूर्ववर्ती नदी और अध्यारोपित, किससे, इनकॉन्सिक्वेंट वाले से। तो इनकॉन्सिक्वेंट वाले से इसमें आपको जरा अब यहाँ पर एक सिंपल वे में डिफरेंस समझ लीजिए, जो मैंने दिखाया कि ये काट के आ रही है और एक ये वाली मतलब सुपर इम्पोज हो रही है, तो ये क्या है, अब ये साधारण भाषा में समझ में आएगा। Cut through the newly formed landform and maintain the same path, अपना वही पाथ अपना बनाने के लिए cut through the newly formed landform, जो भी नई संरचना बन रही है उसको काटते हुए अपना रास्ता बनाए रखे पुराना वाला, तो वो एंटीसीडेंट यानी कि ये वाली हिस्सा। Superimpose cut deeper through the existing landform and maintain the same path, cut deeper यानी कि नीचे की तरफ डीपली काट रहा है, through the existing landform and maintain the same path, तो इस तरीके से अगर है सेम पाथ को अपना रही है तो superimposed हो गई। तो ये सारी चीजें हुई, ये हुई हमारी ड्रेनेज जो है सिस्टम से रिलेटेड जो ऊपर वाली टर्म्स थी। अब यही जो है ये सिस्टम है, इनको में भी अब पैटर्न की बात करते हैं। Drainage pattern, drainage pattern की बात करेंगे तो अपवाह तंत्र यानी कि Drainage System में नदियों का जो ज्यामितीय विन्यास होता है यानी ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन, और उससे कोई पैटर्न बन रहा है, यानी कि जो भी नदियां आके इधर उधर मिल रही हैं या कुछ हो रहा है नदियों में, जो भी ये इनका जो पूरा अपवाह तंत्र बनना है, उस अपवाह तंत्र को अगर हम ज्योमेट्रिकल देखें, मतलब ज्यामितीय विन्यास इसका समझें कि किस तरीके से क्या है, तो वो जो पैटर्न उसमें बनेगा उसे हम क्या कहेंगे, उस को कहेंगे हम Drainage Pattern. अब ये समझते हैं कि पैटर्न किस तरीके से होते हैं इन अपवाह तंत्रों में, पैटर्न कितने तरीके के बनते हैं। अब ये पहला दिख रहा है वलयाकार Annular Pattern. Annular pattern क्या है कि इसमें जब इस प्रतिरूप में नदियां प्रौढ़ यानी कि मैच्योर व इरोडेड गुंबदीय पर्वतों से निकलकर उनकी परिक्रमा करती हुई प्रवाहित होती हैं। अब मान लिया ये एक क्या है, पर्वत है, तो इस प्रतिरूप में नदियां मैच्योर व जो अब ये जो पर्वत है कैसा है, मैच्योर है और इरोडेड है, मतलब इसमें इरोजन हो रखा है। तो उस हिसाब से क्या है, नदियां जो हैं अब ऐसे करके उन्हीं रास्ते पे इस तरीके से सीधे ना नीचे आके वो उस तरीके से इस पर्वत का इस तरीके से परिक्रमा कर रही हैं, यानी कि इसके इस तरीके से उस रास्तों को करती हैं। जैसे हम पहाड़ों पर देखते हैं, कहीं किसी पहाड़ ऊपर वाली हाइट से देखें तो नीचे वाले पहाड़ों पे हमें रास्ते दिखते हैं। कैसे दिखते हैं रास्ते? इस तरीके से गोल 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 इस तरीके से कट कट मारते हुए दिखते हैं, ऐसे करके किसी पहाड़ पे हमें ऐसे करके पर्वत से ऐसे करके चारों तरफ से दिखते हैं कट रास्ते। तो ऐसे ये नदियां हैं, तो जहां पर भी इरोजन हो के इरोजन कर करके पर्वतों का कर करके उन्होंने कैसा रास्ता बन गया है उनका जो है, तो ये मैच्योर पर्वतों पे ये रास्ता बन गया इस तरीके से उनका बन गया है, तो इन्हें कहते हैं वलय बना लिया उन्होंने। तो उसे क्या कहेंगे, परिक्रमा करते हुए वलय बना लिया, तो उसे कहेंगे Annular Pattern. ऊपर से देखेंगे तो हमें ऐसा लगेगा जैसे वो रोड दिखते हैं ना, इसी तरीके से नदी दिखेगी, इस तरीके से उसके पर्वत के चारों ओर ऐसे घूमी हुई सी। अब क्या कहते हैं, पादपाकार Dendritic Pattern. डेंड्रिटिक क्या, नदियों का जाल कैसा दिखेगा, वृक्ष के तने व शाखाओं के समान। अब यहाँ पर दिख रहा है ना, ये जैसे एक ये पेड़ में इस तरीके से शाखाएं निकली हुई हैं, ये क्या, ये शाखाएं जो दिख रही हैं यहाँ पर इस तरीके से क्या है, मेन वाली जो है रिवर है उसमें ये जो ट्रिब्यूटरीज हैं और ट्रिब्यूटरीज की सब ट्रिब्यूटरीज हैं, तो उस तरीके से ये दिख रही हैं। तो ये जो इस तरीके का जाल दिखता है नदियों का, तो ये नदियों का जो जाल इस तरीके से बनना है तो वो क्या कहलाएगा, पादप के आकार, पेड़ के आकार का, यानी कि Dendritic Pattern बना रहा है। अब आते हैं जालीनुमा Trellis Pattern. अब ये Trellis Pattern क्या है, जालीनुमा मतलब आपको दिख रहा होगा इधर पे एक जाली दिख रही है ना, जाली हम देखते हैं ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसे जाली होती है ना, तो ये जाली की तरह ही नदियां एक दूसरी नदियां मिलती हैं आके। तो इसमें क्या होता है, एक है प्राइमरी, मतलब एक मेन रिवर है। अब जो इसकी जो है प्राइमरी ट्रिब्यूटरीज ये और ये मान है। अब ट्रिब्यूटरीज कैसे हैं ये, क्योंकि इसका पानी इसी में आकर मिलेगा, और कैसे मिलेगा अब देखो। अब प्राइमरी के साथ में ये बीच में ये दिख रही है, ये क्या है, इस तरीके से आके जुड़ रही है, ये सेकेंडरी ट्रिब्यूटरी है। तो ये सेकेंडरी ट्रिब्यूटरी ये मेन वाली नदी में आके 90 डिग्री पे मिल रही है ना, और इसमें भी मिल रही है प्राइमरी ट्रिब्यूटरी में, तो एक जाल बना रही है इस तरीके से। तो ये कहाँ पर मिलेगा, ट्रेलिस ड्रेनेज डेवलप कहाँ पर होता है, फोल्डेड टोपोग्राफी। और वहां पर क्या होती है, जहां पर hard and soft rocks exist parallel each other. अब ये हार्ड और सॉफ्ट रॉक्स एक दूसरे के पैरेलल हों तो वहां पर इस तरीके का पैटर्न बनेगा। ये नदियां एक दूसरे के पैरेलल बह रही हैं, फिर बीच में एक नदी आके इसको कनेक्ट करेगी 90 डिग्री पे, तो इस तरीके से बनेगा पैटर्न। तो ये फोल्डेड माउंटेन्स पे समझ में ही आ रहा होगा, फोल्डेड माउंटेन्स पे बनेगा इस तरीके से। ये है एक नदी यहाँ, फिर एक नदी यहाँ, फिर इसमें से भी इस तरीके से मिल गई। तो ये जब बन रहा है तो यही चीजें हैं। तो वो सब नदियों का आप जानते ही हो, कोई मतलब मेन कॉन्सिक्वेंट हो गई, फिर सबसिक्वेंट हुई, रिसिक्वेंट हुई, ऑब्सिक्वेंट हुई, इस तरीके से बनेंगे। तो ये पूर्वी सिंहभूम के पुराने मोड़दार पर्वत आया ना, मोड़दार पर्वत की बात, पर जालीनुमा नदियां, ये इसका उदाहरण है Trellis Pattern का। अब आते हैं Rectangular Pattern. अब ये Rectangular Pattern की बात करेंगे तो ये क्या है, ये कहाँ पाया जाता है, in found in region that have undergone faulting. ये फॉल्टिंग वाली जगह की बात हो रही है। It develops on a strongly joint rocky terrain. ऊपर तो क्या थी हमारी सॉफ्ट और पैरेलल कौन कौन सी थी, हार्ड और सॉफ्ट रॉक्स थी, और वो भी क्या फोल्डेड माउंटेन्स में, यहाँ फॉल्टिंग की बात कर रहे हैं ऐसी जगह पे, और स्ट्रांगली ज्वाइंट रॉकी टेरेन, तो इस तरीके का होना चाहिए स्थिति। और बात क्या हो रही है, tributaries stream make a sharp bend and enter the main stream at high angle. अब यही चीज समझने की है, मतलब यहाँ पर दिख रहा है इस तरीके से ऐसे करके आ रही है और ये मेन में आके ऐसे करके शार्प टर्न ले रही है।
तो शार्प टर्न लेके किससे हाई एंगल पे आके किससे मिल रही है, मेन में, मतलब शार्प बैंड ले रही है। ऐसे ये शार्प बैंड लेके यहाँ मिल जाए, ऐसी शार्प बैंड लेके इधर मिल जाए, ऐसी कोई शार्प बैंड लेके इसमें मिल जाए, तो ये जो बनेगा ना, मतलब एक रेक्टेंगल की तरह दिख रहा है आपको। तो इस तरीके का जो स्थिति दिखेगी ये रेक्टेंगल की तरह जुड़ रही है आके, जैसे रेक्टेंगल में 90 डिग्री पर आकर मिलती है। तो सहायक नदियां अपनी मुख्य नदी में समकोण पर मिलती हैं, किंतु इसमें नदियों के मिलने के स्थान का कोण, angle of the meeting place of the rivers, चट्टान की संधियों के द्वारा निर्धारित होता है। It is determined by the joint of the rock. तो रॉक्स के ज्वाइंट के आधार पे इसका निर्धारण होता है। तो इस तरीके से ये चीज हो गई, 90 डिग्री का एंगल की बात हो गई, और क्या है, शार्प बैंड होता है यहाँ पर, और मेन स्ट्रीम में आके हाई एंगल पे मिल रही है, और मिलने के स्थान पे क्या है जो है it is determined by the joint of the rock. अब ये कहाँ पर मिलेगा, stream found in the Vindhya mountain range. तो चंबल, बेतवा, केन आदि जो है ये इस तरीके का पैटर्न बनाती हैं, आपने देखा होगा ऐसे करके जो है क्या चंबल आके मिल रही है कैसे 90 डिग्री पे, फिर बेतवा मिल रही है ऐसे आके, फिर केन मिल रही है ऐसे आके, दिख रही है ना इस तरीके से ऐसे बैंड बनाती हुई आके मिलती हैं। अब यहीं पर आ जाते हैं parallel Pattern. पैरेलल की बात करेंगे तो पैरेलल तो समझ ही रहे होंगे, ये यहाँ पर एग्जाम्पल में दिख रहा है, ये मेन में आके इस तरीके से आके मिल रही हैं नदियाँ। तो ये क्या होता है, ये भी प्रादेशिक ढाल यानी कि ढाल का तो अनुसरण करती हैं और एक दूसरे के समांतर बहती हैं, यानी कि ढाल के अनुसार बह रही हैं और एक दूसरे के पैरेलल बह रही हैं। तो ये ऐसी चीजें मैदानों में अधिक दिखती हैं। तो गंगा मैदान में गंगा की सहायक नदियां जो हैं वो आपको दिखेंगी, क्या दिखेंगी, जो ढाल से ऊपर से आती हुई दिख रही हैं और ऐसे पैरेलल है। तो ये क्या होगा, parallel pattern. Parallel pattern आपको एक जगह और दिखेगा, कहाँ पर दिखेगा, जो सह्याद्री यानी कि हमारा जो पश्चिमी घाट है, तो वो पश्चिमी ढाल पे इस तरीके से ऐसे नदियां अरेबियन सी में जाती हुई दिखेंगी, वो क्या होंगी, पैरेलली दिखेंगी। अब क्या करते हैं एक, अब देखिए यहाँ पर क्या दिख रहा है, अभी केंद्रीय या केंद्रोन्मुखी प्रतिरूप यानी कि Centripetal Pattern, यानी कि केंद्र की ओर सब नदियां जाती हुई दिख रही हैं। और ये नदियां आएंगी कहाँ से, ऊंचे स्थानों से निकलकर मध्य में नीची भूमि, वो हो सकती है झील या आंतरिक सागर कोई हो सकता है। अब मान लिया एक झील है और इधर से कुछ ऊंचे स्थान है, यहाँ से नदियां निकल कर आ रही हैं और इस झील में आकर मिल रही हैं। तो क्या हो रहा है, ये मतलब ऊंचे स्थान से निकलकर मध्य की नीची भूमि में या झील में या आंतरिक सागर में आकर मिल रही हैं। इसीलिए इसका उदाहरण क्या हुआ, सांभर लेक में मिलने वाली जो नदियां हैं वो Centripetal Pattern का ही उदाहरण है। अब यहीं पर आते हैं अपकेंद्री या अरीय रेडियल पैटर्न। अभी तो ऊपर अभिकेंद्री देखा था, अब अपकेंद्री यानी कि एक ऊंचे स्थान से, यानी कि ऊंचे स्थान से निकल के चारों ओर प्रभावित। कोई ये हिल है, यहाँ से अगर मान लिया ऊंचे स्थान से ऊपर से निकलते हुए नदियां आ रही हैं और चारों तरफ बह रही हैं, तो चारों तरफ बह रही हैं, तो इस तरीके से इसे क्या कह दिया, रेडियल पैटर्न या अपकेंद्री। तो इसमें क्या दिखेंगी, जैसे अमरकंटक की से निकलने वाली नदियां हैं, तो सोन है वो कहाँ मिल जाती है, गंगा में जाके। नर्मदा इधर जाके अरब सागर की तरफ निकल जाती है। तो इसी तरीके से महानदी है जो इधर ईस्ट की तरफ आ जाती है। तो इस तरीके से यहाँ से जो है अमरकंटक से निकलने वाली नदियां जो है वो रेडियल पैटर्न बनाती हैं। अब पारसनाथ हिल से भी इसी तरीके से, माउंट आबू से भी निकलने वाली नदियां ऐसे ही उच्च स्थान से निकलकर मतलब इधर उधर की दिशा में चारों तरफ दिशाओं में प्रवाहित होने लगती हैं। तो हमने कुछ अन्य पैटर्न है, ये दिखेगा आपको इंटरमिटेंट पैटर्न। अब मान लिया इस पर्वत से, हिमालय पर्वत से नदी निकली और उसके बाद में आपने देखा होगा यहाँ पर अपना जो अब वो है कंकड़ पत्थर वगैरह ऐसे करके उसने छोड़ दिए। अब वहां से वहां पर आपको दिखना बंद हो जाएगी ये नदी, यानी कि वो क्षेत्र क्या कहलाएगा, भावर क्षेत्र। तो वहां पर नदी आपको दिखेगी ही नहीं, फिर आपको उससे आगे निकल के आपको नदी निकलती हुई दिखेगी ऐसे करके। तो ये क्या है, इंटरमिटेंट, यानी कि रुक रुक के प्रभावित हो रही है, प्रवाहित हो रही है, हमें कहीं पे दिख ही नहीं रही है, आगे आके दिख जा रही है। तो इंटरमिटेंट पैटर्न बनाएगी है। ऐसे ही ये यहाँ पर दिख रहा है ब्रेडेड। तो ब्रह्मपुत्र का अगर आसाम में देखें तो क्या होता है, ब्रेडेड का मतलब क्या हुई, ऐसे नदी आई, नदी की धारा, और फिर यहाँ पर उसने कुछ अपना क्षेत्र मतलब जो भी अवसाद लेके आई वो जमा कर दिया, तो उसकी जो मेन धारा थी ऐसे करके बट गई, बटने के बाद में फिर आगे आके मिल गई, फिर उसने कुछ जमा करा, फिर आगे यहाँ पे फिर बट गई, फिर आगे आके मिल गई। तो ये क्या दिख रहा है, एक जो मतलब चोटी की तरह दिख रहा है, तो ऐसे करके बनाती हैं। तो ये क्या है, ब्रह्मपुत्र में असम में माजुली जो द्वीप है उसके वहां पर आपको दिखेगा ये पैटर्न ब्रह्मपुत्र में।
अब ये दिख रहा है आपको अंडरग्राउंडेड पैटर्न। अंडरग्राउंडेड कैसा होता है, ये चीज आपको ब्लाइंड वैली में दिखेगी। यहाँ से तो नदी दिखी, फिर ब्लाइंड वैली में आएगी वहां पर नहीं दिखेगी, फिर आगे आकर आपको निकलती हुई बाहर दिखेगी नदी ब्लाइंड वैली से। तो ये अंडरग्राउंडेड पैटर्न बनाती है। तो ये आपने देखे कितने सारे पैटर्न देखे, ये सब क्या है, उसके ज्योमेट्रिकल कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर हैं। तो ये सब आपने जाने, यानी कि ये radial, centripetal, parallel, rectangular, trellis, dendritic, annular, ये तो सब पैटर्न हो गए। और ऊपर हमने क्या पढ़ा था, ड्रेनेज, ये हमने सिस्टम को समझा था, उसके अनुसार ही कौन कौन सी कॉन्सिक्वेंट और ऑब्सिक्वेंट, रिसिक्वेंट, और इधर क्या था एंटीसीडेंट और सुपर इम्पोज। तो ये सब चीज़ें हमने समझ ली हैं। तो इस तरीके से आगे हम नदी को अगर पढ़ेंगे तो नदियों में हमें ये सब पैटर्न और Drainage System वगैरह समझ में आएगा। मानविका WCIS आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। अगर आज का टॉपिक पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं एक अगले टॉपिक में।